नमस्कार दोस्तों, अध्याय छः रैखिक असमिकाएँ पार्ट सेकंड क्लास इलेवेंथ का टॉपिक है। इस पार्ट के अंदर हम बेसिक कॉन्सेप्ट और एक्सरसाइज छः पॉइंट दो के क्वेश्चन सरल करेंगे। आइए शुरू करते हैं। दो चर राशियों के रैखिक असमिकाओं का आलेखीय हल। पहले अनुभाग में हमने देखा कि एक चर राशि की रैखिक असमिका का आलेख एक चित्रीय निरूपण है और असमिका के हल का वर्णन करने की एक सरल विधि है। अब हम दो चर राशियों की रैखिक असमिका के आलेखन का वर्णन करेंगे। हम जानते हैं एक रेखा कार्तीय तल को रेखा के अतिरिक्त दो भागों में बांटती है। प्रत्येक भाग को अर्धतल कहते हैं। एक ऊर्ध्वाधर रेखा तल को बायां अर्धतल व दायां अर्धतल में विभाजित करती है और एक ऊर्ध्वाधर रेखा एक तल को निचला अर्धतल व ऊपरी अर्धतल में विभाजित करती है, जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है। पहले चित्र के अंदर एक ऊर्ध्वाधर रेखा एक तल को बायां अर्धतल व दायां अर्धतल में विभाजित कर रही है और बाद वाले चित्र के अंदर एक ऊर्ध्वाधर रेखा एक तल को दो भागों में विभाजित कर रही है और ऊपरी जो भाग है उसे ऊपरी अर्धतल और निचला जो भाग है उसे निचला अर्धतल कहा जाता है। विधि, वह क्षेत्र जिसमें किसी असमिका के संपूर्ण हल स्थित हो उसे असमिका का हल क्षेत्र सॉल्यूशन रीजन कहते हैं। यदि एक असमिका a x plus b y greater than and equal to c या a x plus b y less than and equal to c स्वरूप की है तो रेखा a x plus b y is equal to c पर स्थित सभी बिंदु भी उसके हल क्षेत्र में सम्मिलित होते हैं, इसलिए हल क्षेत्र पर गहरी काली रेखा खींची जाती है। यदि असमिका a x plus b y greater than c या a x plus b y less than c स्वरूप की है तो रेखा a x plus b y is equal to c पर स्थित सभी बिंदु उसके हल क्षेत्र में सम्मिलित नहीं होते, इसलिए हल क्षेत्र पर रेखा को बिंदुवत या खंडित रेखा खींचते हैं। सर्वप्रथम हम क्या करेंगे कि जो हमें असमिका दी गई है उसका आलेख बनाने के लिए हम एक रेखा लेंगे, ठीक है। अगर असमिका इन रूपों की है तो इक्वल टू सिंबल यहाँ लेना और यहाँ भी हमने इक्वल टू का सिंबल लेकर एक रेखा बनानी है। लेकिन अगर ये वाली दो असमिकाएँ हैं जिसमें a x plus b y greater than and equal to c और a x plus b y less than and equal to c है, तो हमने इस रेखा को गहरी काली रेखा से प्लॉट करना है। और अगर इस प्रकार की असमिकाएँ हैं तो हमने इस रेखा को डॉटेड लाइन से प्लॉट करना है, डॉटेड लाइन या खंडित रेखा से प्लॉट करेंगे, ठीक है। अब एक रेखा प्राप्त हो जाएगी हमें और वो रेखा तल को दो भागों में बांट देगी, ठीक है। और कौन सा भाग उसका हल क्षेत्र है, उस असमिका का हल क्षेत्र ज्ञात करने के लिए हम एक बिंदु लेंगे। किसी असमिका द्वारा निरूपित क्षेत्र को पहचानने के लिए किसी अर्धतल में केवल एक बिंदु अल्फा कोमा बीटा जो रेखा पर स्थित नहीं है लेकर जांचना ही पर्याप्त है कि वह उस असमिका को संतुष्ट करता है अथवा नहीं। हम एक बिंदु लेंगे, कोई भी बिंदु ले लेंगे जो रेखा पर नहीं है, ठीक है, और जांचेंगे कि ये बिंदु असमिका को संतुष्ट करता है या नहीं। यदि यह बिंदु असमिका को संतुष्ट करता है तो असमिका उस अर्धतल को निरूपित करेगी जिसमें यह बिंदु है और उस अर्धतल को छायांकित कर देते हैं। तथा यदि यह बिंदु असमिका को संतुष्ट नहीं करता तो असमिका उस अर्धतल को निरूपित करेगी जिसमें यह बिंदु नहीं है। अपनी सुविधा की दृष्टि से बिंदु जीरो कोमा जीरो को प्राथमिकता दी जाती है। हम एक बिंदु लेंगे, असमिका में रखेंगे, अगर असमिका को संतुष्ट करेगा तो उस अर्धतल को हम छायांकित कर देंगे जिसमें ये बिंदु होगा, ठीक है। और अगर ये बिंदु असमिका को संतुष्ट नहीं कर रहा तो हम उस अर्धतल को छायांकित कर देंगे जिसमें यह बिंदु नहीं है, ठीक है। तो इस प्रकार से हमें इस प्रकार की असमिकाओं का हल क्षेत्र ज्ञात हो जाएगा, इसका ग्राफीय निरूपण हो जाएगा। हम इसे उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। हमें एक उदाहरण दिया गया है, तीन एक्स प्लस दो वाई ग्रेटर देन छः को आलेखीय विधि से हल कीजिए। इसे हल करने के लिए सर्वप्रथम हम समीकरण लेते हैं, तीन एक्स प्लस दो वाई is equal to छः का ग्राफ खंडित रेखा के रूप में खींचते हैं, क्योंकि यहाँ हमारे पास में इक्वल टू का सिंबल नहीं है, ठीक है। तो ये ग्राफ बनाने के लिए, इस रेखा का ग्राफ बनाने के लिए हमने बिंदु ज्ञात कर लिए। x का मान जीरो रखने पर y का मान तीन प्राप्त हो गया और x का, y का मान जीरो रखने पर हमें x का मान दो प्राप्त हो गया। इन बिंदुओं को हमने ग्राफ में दर्शाया और एक खंडित रेखा बना ली। अब इस रेखा ने दो अर्धतल बना दिए, एक एक को हमने फर्स्ट अर्धतल कह दिया और दूसरे को सेकंड अर्धतल कहा। अब कौन सा अर्धतल इस असमिका का हल क्षेत्र है वो जानने के लिए हम मूल बिंदु ले लेते हैं, क्योंकि मूल बिंदु यहाँ इस असमिका, इस रेखा पर स्थित नहीं है। यह रेखा एक्स वाई तल को दो अर्धतल फर्स्ट व सेकंड में विभाजित करती है। हम एक बिंदु जो रेखा पर स्थित नहीं है जैसे जीरो जीरो का चयन करते हैं जो अर्धतल फर्स्ट में स्थित है। अब जांच करते हैं कि यह बिंदु दी गई असमिका को संतुष्ट करता है अथवा नहीं। हम मूल बिंदु को इस असमिका में रखते हैं। हम पाते हैं कि तीन इंटू जीरो प्लस दो इंटू जीरो ग्रेटर देन छः, और या फिर सरल करने पर हमने पाया जीरो ग्रेटर देन छः, जो कि असत्य है क्योंकि जीरो छः से बड़ा नहीं छोटा होता है। तो हमने मूल बिंदु इस असमिका में रखा और मूल बिंदु इस असमिका को संतुष्ट नहीं कर रहा। मूल बिंदु प्रथम भाग में है तो प्रथम भाग इसका हल क्षेत्र नहीं होगा, इसका दूसरा भाग हल क्षेत्र होगा क्योंकि मूल बिंदु ने इसे असमिका को संतुष्ट नहीं किया।
अतः अर्धतल फर्स्ट दिए गए असमिका का हल क्षेत्र नहीं है। स्पष्टतः रेखा पर स्थित कोई बिंदु भी असमिका को संतुष्ट नहीं करता, क्योंकि यहाँ इक्वल टू का सिंबल नहीं है, ठीक है ना। इक्वल टू का सिंबल होता तो रेखा पर स्थित बिंदु असमिका को संतुष्ट करते और हम डार्क लाइन बनाते। हमने डॉटेड लाइन बनाई है, यानी कि रेखा के बिंदु इस असमिका को संतुष्ट नहीं करे। दूसरे शब्दों में छायांकित अर्धतल सेकंड रेखा के बिंदुओं को छोड़कर दी गई असमिका का हल क्षेत्र है, जिसे हमने चित्र दो में दर्शाया है, ठीक है। तो हमने सेकंड जो अर्धतल था उसे छायांकित कर दिया है, रेखा के बिंदुओं को छोड़कर और पहले अर्धतल को छोड़कर जो बाकी बच गया सेकंड अर्धतल, उस वो इस असमिका का आलेखीय निरूपण है। हम एक उदाहरण और करते हैं। द्विमीय तल में असमिका तीन एक्स माइनस छः greater than and equal to zero का आलेखन विधि से हल कीजिए। हम तीन एक्स माइनस छः is equal to zero का आलेख खींचते हैं और जो कि आकृति में दिया गया है। इसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले बिंदु ज्ञात कर लेते हैं। Y का मान जीरो लूँ या एक लूँ तो x का मान हमेशा ही दो रहता है, ठीक है। तो हम सबसे पहले इन बिंदुओं को प्लॉट करके रेखा ज्ञात कर लेते हैं। तो x बराबर दो रेखा ग्राफ में दर्शाई गई है। अब हम क्या करेंगे कि एक बिंदु लेंगे, वो कौन सा बिंदु जो इस रेखा पर नहीं है, ज़्यादातर हम मूल बिंदु लेते हैं। तो हम पाते हैं, हम एक बिंदु जीरो कॉमा जीरो का चयन करते हैं और इसे दी गई असमिका में रखने पर हम पाते हैं जीरो तीन इंटू जीरो माइनस छः greater than and equal to zero. ये आया हमारे पास में माइनस छः greater than and equal to zero, जो कि असत्य है। अतः मूल बिंदु इस असमिका को संतुष्ट नहीं करता, तो मूल बिंदु के जिस अर्धतल में है वो अर्धतल इसका हल क्षेत्र नहीं होगा, विपरीत ओर का क्षेत्र इसका हल क्षेत्र होगा। तो हम इस प्रकार दी गई असमिका का हल क्षेत्र रेखा x बराबर दो के दाहिनी ओर का छायांकित भाग है, जिसे हमने ग्राफ में दर्शा दिया। ये वाला क्षेत्र क्यों आया? क्योंकि इस असमिका को, ये जो असमिका थी, इस असमिका को ये जो मूल बिंदु है संतुष्ट नहीं कर रहा, ठीक है। तो चूँकि मूल बिंदु इस असमिका, इस रेखा के बाईं ओर स्थित है, ठीक है, तो बाईं ओर का क्षेत्र नहीं होकर दाईं ओर का क्षेत्र होगा। हम एक और उदाहरण लेते हैं, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। Y less than दो का आलेखन विधि से हल कीजिए। Y is equal to दो का हम आलेखन बना लेते हैं। इसके लिए हम x की वैल्यू चाहे कुछ भी लें, x का मान जीरो, एक, दो कुछ भी लें, y का मान हमेशा दो प्राप्त होता है। तो हमने y बराबर दो रेखा का आलेखन कर लिया। इसने दो तल बना दिए, एक को हमने फर्स्ट और एक को सेकंड नेम दे दिया। हम निचले अर्धतल फर्स्ट में एक बिंदु जैसे जीरो कॉमा जीरो का चयन करते हैं और दी गई असमिका में y बराबर जीरो रखने पर हम पाते हैं जीरो लेस देन दो, जो कि सत्य है। इस बार हमने मूल बिंदु जब इस असमिका में रखा तो हमें सत्य प्राप्त हो गया, जीरो लेस देन दो, जो कि सत्य, यानी कि मूल बिंदु इस असमिका को संतुष्ट करता है। तो मूल बिंदु जिस अर्धतल में है वही इसका हल क्षेत्र होगा, ठीक है। इस प्रकार रेखा y बराबर दो के नीचे का क्षेत्र जिसमें मूल बिंदु स्थित है, दी गई असमिका का हल क्षेत्र है। अतः रेखा y बराबर दो के नीचे के समस्त बिंदु जिसमें रेखा के बिंदु भी, रेखा के बिंदु सम्मिलित नहीं है, दी गई असमिका का हल है। हमने इसे चित्र में निरूपित कर दिया है, ठीक है। दो चर वाली असमिका का आलेखन समझ में आ गया होगा। अभ्यास हेतु प्रश्न, ये प्रश्न आप स्वयं हल करें, अभ्यास कीजिएगा इनका, जितना अभ्यास करेंगे आपको उतना ही अधिक समझ में आएगा। धन्यवाद।